Salman Khan Sikandar film की शूटिंग में कुछ ऐसे बिजी हैं कि उनकी जगह Bigg Boss 18 के फ्राइडे और सैटरडे के Weekend Ka Vaar को ekta kapoor और रोहित शेट्टी होस्ट करने वाले हैं। ऐसे में एकता ने घर वालों की जमकर क्लास लगाई। वैसे तो शो में अब contestant के बीच में मुकाबला काफी तगड़ा होता जा रहा है। ऐसे में जीत को लेकर घर वालों के बीच काफी बवाल देखने को मिल रहा है। contestant अब गाली गलौज से हटकर मारपीट पर उतर गए हैं। यही नहीं, जब कुछ फीमेल contestant जीत नहीं पा रही हैं तो अब वो अपना फीमेल कार्ड भी फेंकना शुरू कर दिया है। हाल ही में एलिस कौशिक ने टास्क के दौरान rajat dalal के साथ कुछ ऐसा ही किया है, जिस पर अब एलविश यादव का सामने से रिएक्शन आया है। Bigg Boss के ही ओटीटी सीजन टू के विनर एलविश यादव का एक वीडियो इंस्टाग्राम पर शेयर किया गया है। इस वीडियो में एलविश यादव ने अपने मोबाइल में एक क्लिप दिखाया है, जिसमें एलिस rajat dalal के लिए कहती हुई नजर आती हैं टास्क के दौरान कि मैं तो एक लड़की हूं, मैं तो कुछ भी कर सकती हूं।
I'm a girl. I will lose the
इसके बाद एलविश कहते हैं, बदनाम करने में किसी को भी बदनाम किया जा सकता है। आप किसी को कुछ भी कह सकते हो, कुछ लोग आपको सपोर्ट करेंगे, कुछ लोग आपको ट्रोल करेंगे। जो लोग समझ पाएंगे वो समझेंगे, जो बात का वेटेज नहीं समझ पाएंगे वो आपको सपोर्ट ऑब्वियसली करेंगे ही। लेकिन क्या आपके दिमाग में ये बात आना भी सही है? क्या आप अपने अंतरात्मा से पूछते नहीं है कुछ भी करने से पहले या कुछ भी बोलने से पहले? क्या जो आप कर रहे हैं वो आपको सही लग रहा है? कुछ लोग अपना उल्लू सीधा करने के लिए दूसरों की इमेज को खराब करने को एक खेल समझ के रख देते हैं। इसके बाद एलविश कहते हैं, मेरे को इसका नाम तक नहीं पता था कि ये एलिस है कौन। ना मैं इसको बदनाम करना चाह रहा हूँ, ना ही मैं लोगों को ये कह रहा हूँ या ना ही मैं इंस्टिगेट कर रहा हूँ कि आप जाके इसके साथ गाली गलौज करो, ना ही मैं भगवान से ये प्रार्थना करता हूँ कि इस लड़की के साथ कुछ भी बुरा हो। लेकिन इसने जो चीज़ कही है, क्या वो आप लोगों को सही लगती है या आपके नज़र में भी वो चीज़ें गलत है? चाहे रजत हो या मेरा कोई दुश्मन हो या विवियन ही क्यों ना हो, वो लड़की गलत है। उसने टास्क के दौरान ये हरकत जो की है वो माननीय नहीं है। उसने पहले ही सोच लिया था कि भाई मुझे एक वुमन कार्ड प्ले करना है, मैं लोगों को ये कहूंगी, मैं उसके खिलाफ ये चीज़ कहूंगी कि मुझे यहाँ टच मत करो, मुझे वहाँ टच मत करो। क्या नेशनल टेलीविज़न पे ये चीज़ दिखाना और किसी इंसान पे इल्ज़ाम लगाना कि मुझे यहाँ मत छुओ, मुझे वहाँ मत छुओ, ये सही है? ये ना अब इतनी छोटी सी बात रह नहीं गई है, ये एक बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है। उसका पास्ट कैसा भी रहा हो, लेकिन शो में रजत ने अभी तक किसी भी लड़की को किसी भी गलत तरीके से टच नहीं किया है। कोई भी लड़की अगर उसको आके टच करती है, छूती है या गले लगाती है तो वो हाथ जोड़कर खड़ा हो जाता है। एलविश पूरी तरह से सपोर्ट कर रहे हैं rajat dalal का। लेकिन आपकी इस बात पर क्या राय है हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए। और Bigg Boss से जुड़े ऐसे ही रिसेंट अपडेट्स के लिए like and subscribe News Connect.
देश दुनिया की हर बड़ी खबर देखिए हर घंटे नई खबर के साथ सिर्फ आपके अपने चैनल News Connect पर। News Connect यानी खबरों से आपका कनेक्ट। News Connect को लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि आप रहें हर वक्त हर खबर से अपडेटेड।